आज हम बात करेंगे जम्मु कश्मीर के विशय पर एक ऐसा विशय जिस पर लगातार हर बार बात और चर्चाए होती ही रहती है कभी यहाँ पनप रहे आतंगबाद को लेकर कभी स्वतंत्र राजी की मांग को लेकर तो कभी यहाँ पर पनप रही सियासी की चातान को लेकर लेकिन आज हम जिस विशय पर बात करेंगे उस पर शायद आपको बहुत कम ही जानकारी हो हम बात कर रहे हैं जम्मु कश्मीर के अपने स्वतंत्र जंडे के बारे में आज हम आपको बताएंगे कैसी कहानी जो वर्षो पहले लिखी गई लेकिन उसका अस्तत्व उसकी महत्वता आज भी बनी हुई है क्योंकि जम्मु कश्मीर जो राज्य है वो दूसरे राज्यों से एकदम अलग है यहाँ का स्वतंत्र समविधान और एक विशेष जंडा इसे बाकी राज्यों से बिलकुल अलग बनाता है ये मुस्लिम बहुल एक मात्र राज्य है जो हमीशा से विवादों में बना रहा है आज इस जंडे की विवादित कहानी हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं बारतिय राष्ट्रे ध्वच के साथ-साथ जंबु कश्मीर का जंडा भी सामानतर रूप से अस्तित्व में रहा है इसे साल 2015 में बीचेपी सदस्य और पूर्व पुलस अधिकारी फारुक खान ने जंबु कश्मीर हाई कोट में चुनौती दी थी लेकिन पिछले कुछ समय से कोट इस मसले पर शांत ही रहा है फारुक खान बार्द में लक्ष्वदीप में प्रसाशक के रूप में नियुक्त किये गए फारुक खान ने ये याचिका मुफ्ती मुहमत सईथ सरकार के उस सरकुलर के बाद दायर की थी जिसमें उन्होंने सभी समवेधानिक इमारतों और सरकारी वाहनों पर जम्मुकश्मीर के प्रांतिये जंडे को फेहराने का आदेश दिया था और ये सरकुलर तब जारी किया गया था जब अब्दुल कयूंग खान नाप के एक सक्ष ने जंडे के सम्मान के संबंद में अदालत के निर्देश मांगते हुए एक याचिका दायर की थी ये PDP-BJP सरकार के बीच पहली तकरार थी बाद में सरकारी वेग साइट से चुप चाप ये सरकुलर हटा दिया गया ये मामला अदालत में तब पहुचा जब BJP और PDP गटबंदन के एजंडे नाम से एक समझोते के तहत जुड़ गए थे ये एजंडा अन्य बातों के अलावा ये भी कहता है कि राजनेतिक और सम्मेधानिक वास्तविक्ताओं पर विचार करते हुए जम्मु कश्मीर के विशेश सम्मेधानिक दरजे को लेकर BJP और PDP के इस्थितियों को मान्यता देते हुए उनकी धारणाओं को सराहते हुए भारती सम्मेधान में विशेश दरजे सहित जम्मु कश्मीर से संबंदित सभी सम्मेधानिक प्रावधानों पर वर्तबान इस्थिति बनी रहेगी आपको बता दें जम्मु कश्मीर के जंडे का बेक्ग्राउंड लाल रंका है और इसमें एक हल्की तस्वीर बनी हुई है इसके साथ ही इसमें तीन प्रमुक लाइने हैं ये लाइने जम्मु कश्मीर और लद्दाक को दरशाती है इनका अपना एक अलग इतिहास है जो 1931 के राजनितिक आंदोलन से कहराई से जुड़ा हुआ है माना ये जाता है कि इसकी शुरुवात 13 जुलाई 1931 से जुड़ी है जब डोगरा सरकार ने श्रीडगर की सेंटरल जेल के पास एक जुलुस पर फाइरिंग के आदेश दिये थे जिसमें 21 लोग मारे गए थे बताया जाता है कि इसके विरोध में किसी ने गायल व्यक्ति की खून में सनी हुई कमीज निकाली और भीड ने उसे जम्मु कश्मीर के जंडे के तौर पर फहराया 11 जुलाई 1949 को डोगराश शाशकों के विरोध आंदोलन कर रहे राजनितिक दल जम्मु और कश्मीर नैशनल कॉन्फरेंस ने इसे अपने जंडे के तौर पर अपनाया भारत के पूरो प्रधान मंत्री जबाहरलाल नहरू और ततकालीन जम्मु कश्मीर के प्रधान मंत्री शेक मुहमद अब्दुला 1952 में केंद्र और राजी की शक्तियों को परिभाशित करने वाले एक समझोते पर राजी हुए थे जंडे के मसले में तिरंगे को राश्ट्रिय ध्वज माना गया जम्मु कश्मीर के जंडे को राज्य का जंडा माना गया और दोनों साथ फैराए गये समझोते की धारा चार में लिखा गया था केंद्र सरकार केंद्रिय जंडे के साथ राज्य सरकार के अपने जंडे को लेकर सहमती जताती है लेकिन राज्य सरकार इस पर सहमत नहीं है कि राज्य का जंडा केंद्रिय जंडे का प्रतिरोधी नहीं होगा ये भी मानिता दी जाती है कि केंद्रिय जंडे का जम्मू और कश्मीर में वही दर्जा और स्तिती होगी जो शेश भारत में है लेकिन राज्य में सुतंतरता संगराम से जुड़े एतिहासिक कारणों के लिए राज्य के जंडे को जारी रखने की जरुरत को मानिता दी गई है बाद में जम्मू और कश्मीर के सम्मिधान में भी इसे अपनाया गया जम्मू और कश्मीर के जंडे का डिजाइन किसने बनाया था ये तो साफ नहीं है लेकिन इस संबंद में मोहन रहना नाम के एक व्यक्ति का नाम आता है वो कलाकारों के परिवार से संबंद रखते थे 21 नागरिकों के मारे जाने की कहानी के अलावा जंडा कुल मिलाकर एक राजनितिक आंदोलन का प्रतिनित करता है जो कि 1947 से पहले किसानों के शोषण और उसके खिलाफ के इंदरित था तो ये थी जम्मू कश्मीर के जंडे की कहानी जो आज भी जम्मू कश्मीर के अलग अलग विवादित मुद्दो की तरह विवाद में बना हुआ है हम इसी तरह आपके पास और भी जानकारिया पहुचाते रहेंगे लेकिन उसके लिए अगर ये वीडियो आप फेस्बुक पर देख रहे हैं झाल